वंदे मातरम Radio Hindustan आज रजनी लेकर आई आपके लिए रेडियो कहानी दुआओं की दिवाली। एक महिला ने अपनी किचन से सभी पुराने बर्तन निकाले। पुराने डिब्बे, प्लास्टिक के डिब्बे, पुराने डोंगे, कटोरियाँ, प्याले और थालियाँ आदि। सब कुछ काफ़ी पुराना हो चुका था। फिर सभी पुराने बर्तन उसने कोने में रख दिए और बाज़ार से नए लाए हुए बर्तन करीने से रखकर सजा दिए। बड़ा ही पॉश लग रहा था अब उसका किचन। फिर वो सोचने लगी, अब ये पुराना सामान भंगार वाले को दे दिया जाए तो समझो हो गया काम। साथ ही सिर दर्द भी खत्म और सफ़ाई की सफ़ाई हो जाएगी। इतने में उस महिला की काम वाली आ गई। दुपट्टा खोसकर वो फर्श साफ़ करने ही वाली थी कि उसकी नज़र कोने में पड़े हुए पुराने बर्तनों पर गई और बोली, बाप रे, मैडम, आज इतने सारे बर्तन घिसने होंगे? और फिर उसका चेहरा जरा तनावग्रस्त हो गया। महिला बोली, अरे नहीं, ये सब तो भंगार वाले को देने हैं, सब बेकार है मेरे लिए। काम वाली ने जब ये सुना तो उसकी आँखें एक आशा से चमक उठी और फिर वह चहक कर बोली, मैडम, अगर आपको ऐतराज़ ना हो तो ये एक पतीला मैं ले लूँ? साथ ही उसकी आँखों के सामने उसके घर में पड़ा हुआ उसका इकलौता टूटा पतीला नज़र आ रहा था उसको। महिला बोली, अरे एक क्यों? जितने भी उस कोने में रखे हैं तो वो सब कुछ ले जा, अगर तेरे काम के हैं तो। मेरा उतना ही सिरदर्द कम होगा। काम वाली की आँखें फैल गई। क्या? सब कुछ? उसे तो जैसे आज अली बाबा की गुफा ही मिल गई थी। फिर उसने अपना काम फटाफट खत्म किया और सभी पतीले, डिब्बे, प्याले सब कुछ थैले में भर लिए और बड़े ही उत्साह से अपने घर की ओर निकल पड़ी। आज तो जैसे उसे चार पाँव लग गए थे। घर आते ही उसने पानी भी नहीं पिया और सबसे पहले अपना पुराना और टूटने की कगार पर आया हुआ पतीला और टेढ़ा मेढ़ा चमचा वगैरह सब कुछ एक कोने में जमा किया और फिर अभी लाया हुआ खजाना, यानी कि जो बर्तन वो लेकर गई थी, सब ठीक से जमा दिए। आज उसके एक कमरे वाला एक किचन का कोना पॉश दिख रहा था। तभी उसकी नज़र अपने पुराने बर्तनों पर पड़ी। फिर खुद से ही बुदबुदाई, अब ये सामान भंगार वाले को दिया जाए तो समझो हो गया काम। तभी दरवाजे पर एक भिखारी पानी माँगता हुआ हाथों की अंजुल करके खड़ा था। माँ, पानी दे दे। काम वाली उसके हाथों की अंजुल में पानी देने ही जा रही थी कि उसे अपना पुराना पतीला नज़र आ गया। फिर उसने वो पतीला भरकर पानी भिखारी को दे दिया। जब पानी पीकर और तृप्त होकर वो भिखारी बर्तन वापस करने लगा तो काम वाली बोली, फेंक दो कहीं भी। वो भिखारी बोला, तुम्हें नहीं चाहिए, क्या मैं रख लूँ मेरे पास? काम वाली बोली, रख लो और ये बाकी बचे हुए बर्तन भी ले जाओ। और फिर उसने जो जो भी भंगार समझा उस भिखारी के झोले में डाल दिया। तो भिखारी खुश हो गया। पानी पीने को पतीला और किसी ने खाने को कुछ दिया तो चावल, सब्जी, दाल आदि लेने के लिए अलग अलग छोटे छोटे बर्तन और कभी मन हुआ तो चम्मच से खाए तो एक टेढ़ा मेढ़ा चम्मच भी था।
आज उसकी फटी झोली पौश दिख रही थी। दोस्तों, सुख किसमें माने? ये हर किसी की परिस्थिति और को निर्भर करता है। हमें हमेशा अपने से छोटे को देखकर खुश होना चाहिए कि हमारी स्थिति इससे तो अच्छी है, जबकि हम हमेशा अपनों से बड़ों को देखकर दुखी होते हैं और यही हमारे दुख का सबसे बड़ा कारण होता है। हमेशा ज़रूरतमंदों को देने की आदत डालने से एक चेन बन जाती है। अगर हम चेन मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट को हमेशा ध्यान में रखें तो चेन के अंतिम लाभार्थी की दुआ पहले दानदाता को मिलती है। आजकल दीपावली की सफ़ाई शुरू हो गई है। हमारी शुभकामनाएँ हैं आपका घर नए क्रॉकरी, कपड़े, फर्नीचर आदि से जगमगाता रहे। पुराने का क्या करना है? आप बहुत बेहतर जानते हैं। बस आपकी झोली हमेशा दुआओं से भरे, यही हमारी ईश्वर से प्रार्थना है। बने रहे हमारे साथ Radio Hindustan पर। सबको सिखाएँ, पेड़ लगाएँ, सबको सिखाएँ, जल बचाएँ।